अस्सलाम वालेकुम कैसे हैं आप सब लोग? थोड़ा लेट हो गया, लेट सवेर, मगर कुछ प्रॉब्लम की वजह से तो आज हम बनाने जा रहे हैं मटन बिरयानी। तो वादे के जे, वादे के हिसाब से मटन बिरयानी बनाऊँगी। तो देखिए, पानी में बहुत अच्छे से मटन को धो लिया है और उसके बाद में ये मटन था मेरा दो किलो तक का अच्छा खासा। तो इसको इस तरीके से धो लीजिए। दो दो किलो मटन है मेरा, उसमें आधा चम्मच हल्दी डालूँगी, आधा, चार से पाँच चम्मच में डालूँगी धनिया पाउडर। आप आपके हिसाब से ले लीजिए, मगर इतना बस हो जाता है। अगर आपकी क्वांटिटी सही रहेगी तो बिरयानी भी सही बनेगी। तो आधा चम्मच मैंने हल्दी भर के ली हूँ और चार से पाँच चम्मच मैंने धनिया पाउडर ली हूँ। एक चम्मच मैं कश्मीरी लूँगी, देखिए आधा चम्मच गरम मसाला, एक चम्मच मैं कश्मीरी लूँगी और एक चम्मच मैं लाल तीखा लूँगी, इससे ज़्यादा नहीं लूँगी। क्योंकि कैसा है, खाने में भी टेस्टी लगना चाहिए और तीखा भी नहीं चाहिए होना चाहिए और फीका भी नहीं होना चाहिए। बिरयानी एकदम टेस्टी और मज़ेदार होनी चाहिए, खाने के लिए टेस्टी होनी चाहिए। तो दो किलो मटन था मेरा, एक किलो चावल रहेंगे, ये कश्मीरी है, एक चमचा, ये भी फुल भर के ली हूँ। और चम्मच देखिए, ये चम्मच मेरा अलग है तो उस हिसाब से ये क्वांटिटी एकदम परफेक्ट है। एक चम्मच भर के मैंने नमक लिया है दो किलो इसमें गोश्त में। थोड़ा ऊपर से अगर आपको लगेगा तो बाद में डाल सकते हैं। ये आप दो से तीन चम्मच ले लीजिए भर के, अगर आपको कम लगता है तो बाद में भी आप डाल सकते हो। अभी फ़िलहाल मसाला लगाने के वक्त में <coughs> सॉरी जितनी ज़रूरत है उतना हम लेंगे। तो देखिए, ये मैंने चार चम्मच ली हूँ छोटे, तो ये अगर आपको लगता है कम है तो फिर बाद में भी हम ले सकते हैं। तो चार चम्मच मैंने डाल दिया। अब सबको मिक्स करेंगे। चार से पाँच घंटा या एक दिन पहले भी आप इसको मसाला लगा के रख सकते हैं। जैसे मैं बताती हूँ, हमेशा प्रिपरेशन करके रख सकते हो। तो वैसे भी मैंने ये प्रिपरेशन करके रख दिया था। तो फिर देखिए, अब ये सारी चीज़ें रेडी है। तो आधा काम तो हमारा हो गया। अब सिर्फ बिलिस्ता बाकी था, तो बिलिस्ता भी मैंने बाहर से लाई थी, इस वजह से तो बिलिस्ते का भी ज़्यादा मेरे को मेहनत नहीं करनी पड़ी। तो देखिए, ये हरा मसाला है ना, इस तरीके से मैं कंटेनर में भर के रखती हूँ। अब तेल लिया है मैंने, ये बड़े दो चम्मच होते हैं, दो से तीन चम्मच अच्छे खासे भर के ले लीजिए। उसमें गरम मसाला पाँच पाँच लवंग, इलायची, दालचीनी, काली मिरी, ये सारी क्वांटिटी आप पाँच पाँच ले लीजिए। और तेल आपके हिसाब से लीजिए, ज़्यादा ऑयल वाला खाते हो तो ज़्यादा लेना, दो से तीन वाटी लेना, और अगर कम तेल खाते हो तो चार पाँच चम्मच बस हो जाते हैं। रीज़न है कि आपको कांदा, आठ से दस कांदे ले लीजिए बघार के लिए।
क्योंकि इतने कांदे बघार को लगते हैं, भले आप बिलिस्ता डालो ऊपर से, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि टेस्टी अगर बिरयानी खानी है तो आपको इतने कांदे लगेंगे। टमाटर भी मैंने रेडी कर लिया है पीस के, टमाटर भी हम रेडी पीस के रख, जैसा ही ये बिलिस्ता हो जाएगा हम टमाटर डालेंगे और टमाटर को एक दो उबाल आने के बाद में हम जो मसाला लगा के रखे हैं वो गोश्त डाल देंगे। तो देखिए बिलिस्ता होने के लिए मैंने छोड़ दिया है इस तरीके से। तो जैसे ही बिलिस्ता हो जाएगा हम इसमें टमाटर डालेंगे। तो कुछ कुछ वीडियो आ जाते हैं, कुछ वीडियो अगर नहीं आते तो आप उसका बहुत ध्यान रखना, क्योंकि कभी बताने में गलती नहीं कर सकती हूँ। हाँ वीडियो कभी हो नहीं पाते, रीज़न है क्या वीडियो मोबाइल लेता नहीं और मोबाइल वैसे भी दो हफ़्ते से वो ख़राब पड़ा था और मैं सीरियस थी, इस वजह से मोबाइल भी बन नहीं पाया। आज मोबाइल बना है तो मैं ये बिरयानी की रेसिपी डाल रही हूँ, जो कि बना के पहले ही इस मोबाइल में सेव करके रख दी थी। तो देखिए बिलिस्ता अच्छा खासा हो जाने के बाद मैंने वो टमाटर डाल दिया। अब ये गोश्त जो मसाला लगा के रखी थी तो ये मैंने पूरा डाल दिया। इस तरीके से आप डाल सकते हो, क्योंकि आपने प्रिपरेशन साफ़ सफाई से करके रखी थी और आपको पता है आप ही ने किया था, तो उसका कोई टेंशन नहीं लेना। अब आपको इसको तीन से चार ही सीटी मारेंगे और खोल के ढक्कन देखेंगे क्या आपका मटन पका है या नहीं पका है। तो मेरा थोड़ा मटन कुराडा था, इस वजह से पका नहीं। अच्छा हरा मसाला मैंने ऐसा लगा कम डाला था तो दो से तीन चम्मच मैंने डाल दिए। दो से तीन चम्मच मैंने डाल दिए, हल्का नमक भी डाला। अब इसको घुमा के रख देंगे और इसका ढक्कन लगा के छोड़ देंगे। कि इस तरीके से मैंने डाल दिया है। अब है ना थोड़ा कैसा होता है, ये बर्फ़ का है तो इसमें टाइम कुछ नहीं लगता है, आप Cooker का ढक्कन लगा दीजिए, वो अपने आप अंदर पक जाएगा। तो मैंने दो से तीन सीटी मारी तो नहीं पका, तो फिर से खोल के मैंने दो सीटी मारी। तो आप ज़्यादा सीटियाँ नहीं मारना, दो तीन सीटियाँ मार के देखते रहना पका है क्या नहीं। <clears throat> बाजू में मैंने चावल डाली हूँ, चावल के लिए पानी रखा है, तो आपके हिसाब से मैंने ये दो लीटर पानी रखा है और एक किलो चावल बनाने। तो गरम मसाला पाँच पाँच लवंग, इलायची, दालचीनी, काली मिरी, दो चम्मच नमक और ज़ीरा, इन सबको उबलने के लिए छोड़ दूँगी। जैसे उबल जाएगा चावल मैं तब तक बाजू में धोते जाऊँगी, तब तक समझो पानी गर्म होता है आधा घंटा हो ही जाता है। अभी भी मेरी तबीयत ठीक नहीं है, एडमिट थे, हॉस्पिटल में थी, मोबाइल भी ख़राब था। अब बन के आया तो वीडियो डाल रही हूँ। ऑलरेडी वीडियो शूट करके रखा था मगर डाल नहीं पाई थी तबीयत की वजह से। तो बहुत सारी दुआएं मेरे लिए करना, मेरे लिए भी करना, मेरी फैमिली के लिए भी करना <clears throat> और अच्छी अच्छी रेसिपी जैसी तबीयत मेरी अच्छी होती रहेगी और जो शूट करके रखी हूँ वो भी डाल दूँगी अभी।
तो देखिए इस तरीके से तो सीटी होते रहेगी, तीन से चार सीटी जब हो जाएगी तो मैं खोल दूँगी, फिर से चेक करूँगी, फिर दो सीटी मारूँगी। तो ये चीज़ें होती रहती है तो बिरयानी बनाते वक्त थोड़ा माइंड रिलैक्स रखना क्योंकि बहुत वक्त जाता है। और दो सीटी और या चार सीटी, पहले टाइम में चार सीटी ही मारना क्योंकि मसाला नीचे लग नहीं पाए, क्योंकि कभी कभी किसी किसी का Cooker ऐसा होता है जिसका मसाला लगता है। तो हम, मैं तो ये सब चीज़ों का बहुत ध्यान रखती हूँ कि मसाला जले नहीं, लगे नहीं। रीज़न है कि फिर आपका पका के कोई मतलब नहीं है, तो इसका बहुत ध्यान रखना। फिर से मैं दो सीटी मारूंगी और फिर खोलूँगी, फिर खोल के फिर बटाटे डाल के फिर दो सीटी मारूंगी, <clears throat> क्योंकि बटाटों को एक या दो सीटी बस हो जाती है। अगर आपके बड़े बड़े हैं बटाटे के टुकड़े तो आपको दो सीटी ही मारना है। तो आज मैं फ्राई नहीं करूँगी बटाटे, मटन में ही दो सीटी में उसको ले लूँगी उबा इसके आ, पका के, तो जिससे उसका टेस्ट भी आएगा। कभी कभी ऐसा भी पकाना ज़रूरी है। तो देखिए इस तरीके से मैंने चेक करी हूँ लेके, ज़रा भी लगता लगा नहीं है मेरा। अब मैं डालूँगी इसमें बिलिस्ता। बिलिस्ते में दही और बिलिस्ता मिक्स करके इस तरीके से फेंट के रखा था। अब मैं इसको डाल के मिक्स कर दूँगी, ऊपर से बटाटे डालूँगी और दो सीटी मारूंगी। और Cooker मेरा पूरा भर चुका था, थोड़ा भी जगह नहीं होती है ना, और फिर थोड़ा ध्यान रखना पड़ता है। रीज़न है कि कहीं उसका ये नहीं बाहर है और जो जल नहीं जाए, इसका बहुत ध्यान रखना। देखिए मैंने बटाटे भी सारे डाल दी हूँ और दो ही सीटी मारूंगी बटाटों को, क्योंकि बटाटे के पीस बड़े बड़े थे और हम और मैंने ज़्यादा डाली हूँ क्योंकि बटाटे सभी को पसंद है खाने के लिए। अब पानी भी मेरा अच्छा खासा उबल चुका है, आधा घंटा हो जाता है पानी उबलने के लिए। अगर आपका बड़ा गैस हो, चिल्ला भटियारे का जैसा होता है तो बहुत टाइम लगता <clears throat> जल्दी हो जाता है, अपने गैस में थोड़ा टाइम लगता है। तो देखिए उबाल आते ही साथ, पहले आपको चावल कभी भी नहीं डालना है, जब तक आपके पानी में उबाल नहीं आता आप चावल नहीं डालना। आपके पानी में जैसे ही चावल के पानी में उबाल आ जाएगा आप चावल डाल दीजिए, आपके चावल मस्त खिले खिले उब, उबल जाएंगे और वो टेस्टी और लज्जतदार भी लगेंगे। अगर आप ऐसे ही खिरवट डालोगे तो चावल में दम नहीं रहता, पकने के बाद भी मज़ा नहीं दिख मतलब दिखाई नहीं देता। अच्छे लंबे चावल चाहिए तो आपको इसी तरीके से करना है। तो देखिए मैंने अब थर लगाना, बटाटे मैं हमेशा नीचे डालती हूँ। रीज़न है कि अगर डेगची में अगर मसाला वगैरह जलना है तो बटाटे जले तो बटाटे जलते हैं तो टेस्टी लगता है। तो देखिए इस तरीके से मैंने सारा थर लगा दिया है अच्छे से। उसके बाद में थर के ऊपर आपको अगर कुछ भी मसाले डालने हैं तो आप मसाले डाल सकते हो और कोतमीर डाल के <clears throat> उसको थर लगा सकते हो। तो माशाल्लाह थर लगाने का भी बहुत अच्छे अच्छे तरीके हैं। आप दो तीन थर भी लगा सकते हो, एक थर पे भी, तो एक थर का ही अभी है मेरा, ज़्यादा नहीं है। और पाव के साथ अगर आपका बचा हुआ मसाला है तो आप खा सकते हो, चावल या पाव के साथ।
बाकी तो आप डालोगे, सभी को मालूम है। जो मसाला बचता है तो वो टेस्टी होता है तो वो खाने में भी मज़ा आता है। और जब पकते रहते हैं तो सभी का ध्यान होता ही है अच्छी अच्छी चीज़ों पे। जैसा फ्राई तो आज बटाटा किया नहीं है तो फ्राई बटाटे पे तो देखिए मैंने इस तरीके से काट के कोतमीर डाली हूँ, धो के रखी थी मैंने। और बिलिस्ता ऊपर से डाल के फिर उस पर चावल का थर लगा दिया इस तरीके से। तो आप भी इस तरीके से थर लगा दीजिए अच्छे से और सारा चावल डाल दीजिए और सही कर दीजिए। हल्के से दो तीन चम्मच मैंने निकाल दी हूँ वो मसाले के साथ खाने के लिए टेस्टी लगेगा, क्योंकि इसको दम पे आने के लिए अभी 45 मिनट लगेंगे। तो अगर किसी को जाना है तो खा के निकल सकता है अपने काम के लिए। तो देखिए इस तरीके से तो दम पे मैंने कलर मार के रख दिया था 45 मिनट। उसके बाद में मैंने ये कंटेनर में ऊपर के चावल निकाल दी हूँ। अलग से वाइट और ये कलरिंग चावल निकाल के साइड कर देती हूँ। उसके बाद में इस तरीके से प्लेट में आप निकाल के खा सकते हैं। तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर सब्सक्राइब करना और बिरयानी की रेसिपी मेरी नए साल में जो वादे के वादे, जो वादा किया था उस वादे के हिसाब से मैंने आपको बना के रेसिपी डाल दी हूँ। मटन बिरयानी की थोड़ा लेट हो गया तबीयत की वजह से, रेसिपी तो बन चुकी थी मगर डालने के लिए नहीं था। रीज़न है कि मैं एडमिट थी और बीमार भी बहुत थी और बहुत मेरे हालात अच्छे नहीं थे इस वजह से। तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़्यादा से ज़्यादा करना और मेरी ये वीडियो आप लोगों को कैसी लगी ज़रूर बताना। और बिरयानी मेरे तरीके से ज़रूर बना के खाइए। टाइम तो बहुत लगता है, तीन से चार घंटे लगते हैं बिरयानी बनाने के लिए, मगर आराम से सोच समझ के सारी चीज़ें लाइए, बनाइए, खाइए। ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहना और मेरी वीडियो को देखते भी रहना, क्योंकि देखने वाले बहुत व्यूवर्स कम हैं इस वजह से, और पता नहीं कुछ ना कुछ प्रॉब्लम की वजह से मेरी वीडियो जा नहीं पाते। फिर अगली वीडियो में फिर मिलेंगे बार बार। Thank you, bye bye.